आरक्षण की बात की जाए, Reservation की बात की जाए तो क्या है, बहुत सिंपल जानिए। सामाजिक एवं शैक्षणिक तौर पर पिछड़ा हो, ठीक है, सामाजिक और शैक्षणिक तौर पर जो पिछड़ा है, पिछड़ा वर्ग है, उनकी बात की जाती है, पहली बात। और दूसरी बात की जाती है <clears throat> राज्य के सेवाओं में, ठीक है, जिसको आप नियोजन या एम्प्लॉयमेंट के रूप में आपने पढ़ा था, ठीक है, पर्याप्त प्रतिनिधित्व न प्राप्त हो। दो बातें, ठीक। एस सी एस टी के Reservation और अदर Reservation ये एक अलग चीज़ें हैं, अपनी जगह की बात है। ज़्यादा वाद विवाद जो उत्पन्न होता है वो ओबीसी Reservation पर उत्पन्न होता है कि ये मुख्य धारा में भी है, मुख्य धारा के साथ चल भी रहे हैं, फिर भी क्या कोई कमी रह गई है या वो कमी उनकी संख्या के अनुपात में ज़्यादा बड़ी है, उससे रिलेट करके ओबीसी आरक्षण की बात की जाती है। अब इसमें देखते हैं क्या है। सामाजिक यानी कि सोशली और एजुकेशनली बैकवर्ड हो और राज्य की जो सेवाएँ हैं, एम्प्लॉयमेंट है, नियोजन है, इनमें भी उचित प्रतिनिधित्व ना हो, रिप्रेजेंटेशन उचित मात्रा में ना हो, इसको ग्राउंड बनाया गया है आर्टिकल 15 और 16 में। इनके आधार पर Reservation की बात की जाती है, ठीक है, Reservation की बात की जाती है। और इसी के लिए, इसी की पूर्ति के लिए वर्तमान की जो व्यवस्था है, ठीक है, 27% आरक्षण की व्यवस्था की गई है, ठीक, बहुत सिंपल सी बात, सभी लोग जानते हैं। अब यहाँ बात आती है, ठीक है, कि इनको जो आरक्षण दिया जाएगा, जो कुछ भी रहा, मंडल कमीशन की रिपोर्ट भी आप जानते हैं, फिलहाल वो पर्पज नहीं है पढ़ने का, ठीक है। आरक्षण व्यवस्था सिर्फ हमें तीन पर्पज से पढ़ने की, फिलहाल की जो क्लास है वो तीन पर्पज के लिए है, ठीक। एक जनरल इंट्रोडक्शन हो गया कि इन आधारों पे Reservation दिया जा रहा है, फिर इनमें हॉरिजॉन्टल या Vertical कौन सा Reservation लागू है और कैरी फॉरवर्ड रूल क्या होता है, उससे बाकी मतलब नहीं है, ठीक है। इंडिविजुअल आरक्षण पढ़ा जा सकता है, यहाँ पर क्वेश्चन के पर्पज से है, ठीक। तो इंट्रोडक्टरी आप ये जान लीजिए, 27% इनको आरक्षण दिया गया है जो पिछड़ा वर्ग के हैं, ठीक। अब इनको जब आरक्षण की बात की गई, इसके संबंध में बहुत से केसला आए, सब चीज़ें आई, ठीक। और तमाम बातों के साथ एक प्रश्न उठा, एक प्रश्न उठा, अग्रनयन का सिद्धांत, कैरी फॉरवर्ड रूल, ठीक है, अग्रनयन का सिद्धांत, कैरी फॉरवर्ड रूल क्या है, इसके बारे में जब चर्चा होनी शुरू हुई, इसके बारे में जब चर्चा हुई तो शुरुआती दौर में बहुत कुछ स्पष्ट नहीं था, शुरुआती दौर में बहुत कुछ स्पष्ट नहीं था, प्लस माइनस होता रहा, ठीक है, वैलिड है, वाइड है, ऐसी बातें कही जाती रहीं। इसी के बहाने दो और शब्दों की भी चर्चा हुई, ठीक। इस कैरी फॉरवर्ड रूल के लिए वर्तमान में दो और शब्दों की चर्चा करके, दो और कैटेगरीज की चर्चा करके बिल्कुल स्पष्ट कर दिया गया। क्या किया गया, तो कैटेगरीज यहाँ लिख ले रहे हैं, अभी पढ़ेंगे उनके बारे में बाद में, पहले ये देख लेते हैं। <clears throat> इस कैरी फॉरवर्ड रूल के लिए समझने के लिए दो बातें, ठीक है, ऊर्ध्वाधर आरक्षण यानी कि Vertical Reservation और क्षैतिजआरक्षण यानी कि Horizontal Reservation, ठीक है, इन दोनों की बात हुई। ऊर्ध्वाधर आरक्षण क्या होता है, Horizontal Reservation क्या होता है, ठीक। तो अभी ऊर्ध्वाधर और हॉरिजॉन्टल किस प्रकार स्पष्टीकरण देते हुए कैरी फॉरवर्ड रूल को बनाया गया, वो बात की बात है। शुरुआती दौर में सिर्फ <clears throat> अग्रनयन के सिद्धांत की बात कही गई थी कि क्या इस वर्ष की, <clears throat> इसका प्रश्न है अग्रनयन सिद्धांत का कि क्या वर्तमान वर्ष की घोषित, जो इस वर्ष डिक्लेयर की जा चुकी हैं नौकरियों में के लिए बची हुई आरक्षित वर्ग की सीटों को अगले वर्ष सिर्फ उसी वर्ग के लिए पुनः विज्ञापित किया जा सकता है।
यानी कि प्रश्न क्या बना, प्रश्न क्या बना, अग्रनयन के सिद्धांत को अगर हम थोड़ा सा एक्सटेंड करके जाने समझें तो प्रश्न क्या बनता है, क्या वर्तमान वर्ष की घोषित नौकरियों के लिए बची हुई जो आरक्षित वर्ग की सीटें हैं उनमें उनको अगले वर्ष सिर्फ उसी वर्ग के लिए पुनः विज्ञापित किया जा सकता है? पहला क्वेश्चन हो गया। दूसरा प्रश्न, दूसरा प्रश्न भी आप समझिए, ये पहला हुआ तो दूसरा प्रश्न है, क्या ऐसा विज्ञापन 100% Reservation की बात करता है? यानी कि अब जब ये विज्ञापन नए सिरे से निकाला जाएगा बची हुई सीटों के लिए सिर्फ और सिर्फ उसी वर्ग के लिए, तो क्या ये विज्ञापन 100% Reservation की बात तो नहीं कर देगा? ये दो प्रमुख प्रश्न हैं कैरी फॉरवर्ड रूल में। ठीक, अगर ये बात समझ में आ रही है, प्रश्न समझ में आ रहे हैं, उत्तर बहुत आसानी से दिया जा सकता है। ठीक है, हाँ नहीं का उत्तर भी दिया जा सकता है और क्रमशः mains में लिखने का उत्तर भी दिया जा सकता है। तो इस बात को हम समझेंगे। दोनों प्रश्न फिर से पढ़ दे रहा हूं। क्या वर्तमान वर्ष की घोषित नौकरियों के लिए बची हुई जो आरक्षित वर्ग की सीटें हैं उनके लिए अगले वर्ष नया विज्ञापन सिर्फ उसी वर्ग के लिए निकाला जा सकता है? और ऐसा विज्ञापन यदि निकाला जाता है तो क्या यह 100% आरक्षण माना जाएगा? ये दो प्रश्न हैं कैरी फॉरवर्ड रूल में। ठीक है, तो इन प्रश्नों के अनुसार जो है आंसर देना है और अंतिम में हमको उत्तर मिलेगा। कौन-कौन से प्रमुख वाद हैं उनके साथ भी आपको इनको पढ़ना है। ठीक है, आपको पढ़ना है। अब इस कैरी फॉरवर्ड रूल और आरक्षण के लिए दो प्रमुख वाद आते हैं। ठीक है, दो प्रमुख वाद आते हैं, दोनों मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। ठीक है, पहला वाद है बालाजी बनाम मैसूर राज्य, बालाजी बनाम मैसूर राज्य 1963 का, बालाजी बनाम मैसूर राज्य 1963। और दूसरा वाद आपका इसमें इंपॉर्टेंट है देवासन बनाम भारत संघ 1964। ठीक है, अब देखिए ओबीसी Reservation पर सबसे प्रमुख तीन वाद अगर चुने जाने हैं तो पहले ये दो और तीसरा इंदिरा साहनी का वाद यानी मंडल कमीशन का वाद। सीधा इन तीनों को आप कभी भी एक भी आप नहीं छोड़ सकते हैं, ठीक है। बाकी बहुत से वाद आए गए, सब कुछ वो अपनी जगह की बात है कितना आप मेंटेन करते हैं, लेकिन दो ये और अभी इंदिरा साहनी भी आ जाएगा, तीन वाद कंपलसरी है आपको मेंटेन करके चलने के लिए। तो बालाजी बनाम मैसूर राज्य जब आया तो इसमें एक प्रमुख बात कही गई, ठीक है, और वो प्रमुख बात क्या थी, पचास प्रतिशत की सीमा जो आरक्षण पर निर्धारण किया गया। ये दो तीन साल पहले प्रश्न आया था, फिफ्टी परसेंट की सीमा सर्वप्रथम किस वाद में निर्धारित की गई, ठीक है। तो जो भी टर्म कंडीशन बनाते हुए इन्होंने निर्धारित किया अलग बात है वो, लेकिन सर्वप्रथम शब्द लगा दिया जाएगा तो आंसर बालाजी होता है, ना कि मंडल कमीशन का वाद। लेकिन सभी लोगों ने मंडल आयोग को लगा के आया और आंसर गलत हो गया, ठीक। ये बालाजी की सबसे विशिष्ट जो है निर्णय रहा फिफ्टी परसेंट की लिमिट के बारे में चर्चा करना। और देवासन में क्या कहा गया, ठीक है, <clears throat> कैरी फॉरवर्ड रूल को शक्तिवाह घोषित कर दिया गया। शक्तिवाह मतलब सरकार को शक्ति नहीं है, यानी सरकार के पास इस प्रकार की शक्ति नहीं है कि वो बची हुई वैकेंसियों को सिर्फ उसी वर्ग के लिए नए सिरे से विज्ञापित कर सके, ठीक है, शक्तिवाह घोषित कर दिया गया। फिफ्टी परसेंट की लिमिट लगा दी गई बालाजी में, और इसमें भी कैरी फॉरवर्ड रूल को जो है मान्य उस तरीके से नहीं किया गया और उसकी कमी पूरी कर दी बिल्कुल स्पष्ट तरीके से देवासन वर्सेस भारत संघ, ठीक। इन दोनों वादों में प्रारंभिक तौर पर ओबीसी Reservation, क्योंकि ओबीसी Reservation की बात इस समय बात ही थी, ठीक, मुख्य रूप से जो प्रवर्तन में आया संवैधानिक संशोधनों को भी आप जानते हैं, हर चीज़ को जानते हैं, तो ये नब्बे के दशक में जो है मुख्य मुद्दा बना, मुख्य तौर पे प्रवर्तन में आया। लेकिन उससे पहले भी यही एक प्रश्न उठता है, प्रश्न दो है, ठीक है, प्रश्न दो है, मतलब एक ही प्रश्न है, दो तरीके से कहा जा सकता है। कार्यपालकीय आदेश, एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स को जान ही रहे हैं आप लोग, ठीक। विधायी शक्ति का प्रयोग करते हुए अगर कुछ किया गया है तो वो विधि निर्माण की प्रक्रिया होती है, लेकिन बहुत से ऐसे आदेश होते हैं जो कार्यपालिका द्वारा दिए जाते हैं। तो एक प्रश्न उठता है, उस प्रश्न को भी दिमाग में बना कर रखिएगा, आंसर मिल जाएगा खुद ब खुद, ठीक है। एक और प्रश्न आपके दिमाग में होना चाहिए, क्या है, इंडिविजुअल क्वेश्चन होना चाहिए, अलग <coughs> से भी।
क्या आरक्षण कार्यपालिकीय यानी कि एग्जीक्यूटिव आदेश द्वारा भी लाया जा सकता है या जारी किया जा सकता है? ठीक, इसी प्रश्न को, इसी प्रश्न को दूसरी तरीके से भी पूछा हुआ है। क्या आरक्षण कार्यपालिकीय आदेश द्वारा भी लाया जा सकता है, ठीक है, या लागू किया जा सकता है? ये तो आरक्षण शब्द से जोड़ करके बना दिया गया। दूसरा एक सामान्य प्रश्न भी बनता है इसका, और सामान्य प्रश्न क्या बनता है उसको भी आपको जानना जरूरी है। सामान्य प्रश्न यह बनता है, क्या एग्जीक्यूटिव पावर के तहत बनाए नियम आर्टिकल 13, ठीक है, अनुच्छेद 13 के विधि शब्द के भीतर आते हैं? ये दो स्पेशल क्वेश्चन आपके बन गए, ठीक है। आपने संविधायी शक्ति का प्रयोग करते हुए उसकी चर्चा भी कर ली अलग से, आपने जनरल विधायी शक्ति का प्रयोग करते हुए विधियां 13 में आती हैं इसकी भी चर्चा कर ली। अब एक और प्रश्न भी <coughs> लगातार आता है, वो भी आपको जानना होगा, क्या कार्यपालिका भी अनुच्छेद 13 के दायरे में आ रही है? क्या कार्यपालिकीय आदेश भी अनुच्छेद 13 के दायरे में आ रहे हैं कि ऐसा कोई आदेश नहीं दे सकते हैं जो fundamental राइट्स का उल्लंघन करने वाले हों, उल्लंघन की सीमा तक शून्य होंगे? ठीक, अब यह प्रश्न भी साथ जुड़ गया, ठीक है। तो जो तमाम बातें रही आरक्षण के संबंध में वो नाइन्टीज़ में जो है 80 के लास्ट दशक और नाइन्टीज़ में ज़्यादा चर्चित रही। यहाँ पर वाद आप लिख रहे हैं उन्नीस सौ तिरसठ, उन्नीस सौ चौंसठ, तो यहाँ से ही प्रश्न विचारणीय था कि कार्यपालिकीय आदेश की भूमिका क्या रहेगी। तमाम जो ऐसे प्रश्न थे, limit of reservation, carry forward rule, executive orders, इन सभी बातों पर पटाक्षेप इंदिरा साहनी में हुआ। इसी वजह से इंदिरा साहनी का वाद सबसे इंपॉर्टेंट वादों में आता है। लेकिन आप बालाजी और देवासन को छोड़कर नहीं चल सकते हैं, छोड़कर नहीं चल सकते हैं, ठीक। बालाजी में 50% सीमा की बात की गई, देवासन में कैरी फॉरवर्ड रूल की बात की गई। अब दोनों बातें हो गई, अग्रनयन का नियम भी जो है शक्तिवाह घोषित हो गया, ठीक है, सब कुछ हो गया। अब क्या किया जाए, ठीक है, अब क्या किया जाए। <clears throat> Balaji की एक और बात भी आपको जाननी है।
एक और प्रश्न अभी आप लोगों के इस संदर्भ में जो है कि डिटेल हम आरक्षण पूरा ना पढ़े, फिर भी एक और प्रश्न भी रहता है। बालाजी में कहा गया जाति को आरक्षण का आधार नहीं बनाया जा सकता। मामला और उलझ गया। सामाजिक और शैक्षणिक आधार पर आरक्षण की बात कही गई और उन्हें पिछड़ी जातियां कहा जाएगा, ऐसी बात कही गई, और जाति को आरक्षण का आधार नहीं बनाया जा सकता है, ये बालाजी में कहा गया। अब मामला उलझता जा रहा है सुलझने की जगह। और उसी दौरान उसी दौरान जनता पार्टी सरकार जब चुनी जाती है 1989 में, और वो Reservation संबंधित संशोधन करती है, बिल आ जाता है, सब कुछ आ जाता है, तो तमाम तरीके से जो बवाल मच जाता है, क्या है क्या नहीं, वो कारण यही थे कि हर एक प्रश्न अभी प्रश्न मार्क ही लगे हुए थे, क्वेश्चन मार्क ही। न सरकार की नीतियाँ स्पष्ट थी, न कोर्ट ने कोई स्पष्ट जवाब दिया था, सारा सिस्टम डामाडोल था। ठीक है, इसीलिए मैंने कहा कि आरक्षण को इंडिविजुअल पढ़ना, वो हिस्टोरिकल तरीके से हिस्ट्री को पॉलिटी से मिलाकर पढ़ना पड़ेगा। यह प्रश्नों के अकॉर्डिंग है, जो प्रश्न डायरेक्टली पूछे जा रहे हैं उनमें आप कितना इजी हैं, नहीं तो समस्या हो जाएगी। प्रश्न उठ गया सीमा लिमिट का, ठीक है, जाति को <clears throat> आधार बनाया जा सकता है कि नहीं, कैरी फॉरवर्ड रूल की स्थिति क्या होगी, ठीक है, ये सारी बातें प्रश्न हो गई। उत्तरों से सेटिस्फाई नहीं थे, उत्तरों से सेटिस्फाई नहीं थे, सरकार सेटिस्फाई नहीं थी, सरकार ही प्रतिनिधि होती है जनता की, ठीक है। अब अब मंडल आयोग का मामला आएगा, ठीक है, सारा निर्धारण हो जाएगा। इसके बाद ठीक है, बालाजी बनाम मैसूर राज्य उन्नीस, ये बैक टू बैक है दोनों, उन्नीस सौ तिरसठ, देवासन बनाम भारत संघ उन्नीस सौ चौसठ, और अब आ जाइए मंडल आयोग, इंदिरा साहनी बनाम यूनियन ऑफ इंडिया उन्नीस सौ तिरानवे, जिसे हम मंडलवाद भी कहते हैं। कारण बड़ा स्पष्ट है, मंडल कमीशन की रिपोर्ट्स पर और उन रिपोर्ट्स के आधार पर सरकार द्वारा लिए गए एक्शन पर, इन्हीं पर विशेष बात हुई, इसी पर निर्धारण की बात थी। और उससे संबंधित जो बालाजी और देवासन के मामलों में बात सुप्रीम कोर्ट द्वारा कही गई थी, उनका अंतिम रूप से यहाँ पर निस्तारण भी करना था। अदरवाइज मंडल कमीशन की रिपोर्ट, सरकार की जो है जो आदेशिकाएं जारी हुई थी, विधियां बनी थी और इन मामलों में डिस्प्यूट क्रिएट रह जाता। तब यहाँ पर बहुत स्पष्ट बताया गया, ठीक, पचास प्रतिशत की सीमा का निर्धारण किया गया और ये निर्धारण सिर्फ ओबीसी वर्ग के लिए नहीं था, आरक्षण की सीमा पचास प्रतिशत होगी, इस बात को कहा गया। ठीक, दूसरा, जाति को, जाति का आधार मान्य किया गया, मान्यता मिली कि जाति के आधार पर हम ओबीसी वर्ग को चुन सकते हैं, कौन होंगी, कौन कौन सी जातियां इसमें आएंगी। और तीसरी बात आई कैरी फॉरवर्ड रूल को मान्यता, यानी कि पचास प्रतिशत की सीमा को भी मान्यता। जाति जो इन्होंने कहा था आधार नहीं, यहाँ जाति को आधार की मान्यता मिल गई। देवासन में जो कैरी फॉरवर्ड रूल को शक्तिवाह्य घोषित किया गया था, कैरी फॉरवर्ड रूल को यहाँ पर मान्यता मिल गई। तीनों बातों को मान्यता मिल गई। अब मान्यता मिलने के बाद और एक प्रश्न हमारा उठा था, क्या कार्यपालिका के विरुद्ध भी प्राप्त है, तो उसका भी उत्तर दिया गया। ठीक है, कार्यपालिका के आदेशों पर भी लागू, यानी कि कार्यपालिका द्वारा एग्जीक्यूटिव जो है द्वारा दिए गए जो आदेश होंगे वो इन नियमों से बाहर नहीं रहेंगे, वो भी इन नियमों के तहत आएंगे। यानी यह बात भी स्पष्ट हो गई कि एग्जीक्यूटिव पावर के तहत दिए गए जो आर्डर्स हैं वो भी अनुच्छेद तेरह के दायरे में आते हैं, या आरक्षण संबंधी अगर कोई कार्यपालिकीय आदेश जारी किया जाता है तो निर्धारित विधियों को वायलेशन नहीं कर सकते हैं। अनुच्छेद पंद्रह और सोलह में लिखी बातों का वायलेशन नहीं किया जा सकता है। यदि वायलेशन करेगा तो वायलेशन की मात्रा तक शून्य होगा, जितना भी उल्लंघन करेंगे उतनी मात्रा तक शून्य होंगे। सभी बातों का पटाक्षेप हुआ इंदिरा साहनी में मंडल कमीशन के बाद में, इसलिए इतना फेमस है। अब यहीं पर कैरी फॉरवर्ड रूल को समझाने के लिए Reservation की दो कैटेगरीज की बात की गई। ठीक है, Reservation की दो कैटेगरीज की बात की गई। पहली कैटेगरी है, ठीक है, Vertical या ऊर्ध्वाधर आरक्षण। ठीक, तो आप देखिए Vertical का जो एरो बनता है वो इस प्रकार बनता है। Vertical का एरो, ठीक है, ऊर्ध्वाधर आरक्षण का एरो ऊपर की ओर बनता है। बस यहीं से सारा हिंट आपको मिल जाएगा, गलती कभी नहीं होगी। ठीक, इसका अर्थ क्या हुआ और ये प्राप्त किसको है? ये प्राप्त है ओबीसी, एससी, एसटी। ऊर्ध्वाधर आरक्षण किसे प्राप्त है? OBC, SC, ST. अर्थात इसका अर्थ क्या हुआ? ठीक है, बैकलॉग वैकेंसीज निकाली जा सकती हैं। और बैकलॉग वैकेंसीज क्या होती हैं? पिछले वर्ष की आरक्षित कैटेगरी में बची हुई जो सीटें हैं उनको अलग से विज्ञापित करके निकाला जा सकता है। यानी कि जो मान्यता मिली है कैरी फॉरवर्ड रूल को, यह मान्य है। यह इस दायरे में नहीं आएगा कि 10 सीटें बची हुई थी, दसों के लिए जो अलग से विज्ञापन रहा, ये बैकलॉग वैकेंसीज हैं, 10 उसी वर्ग के लोग भरे जाएंगे, 10 की दसों सीटों पर उसी वर्ग के लोग भरे जाएंगे जिस वर्ग की बची हुई सीटें थीं, तो इसे 100% आरक्षण नहीं कहा जाएगा। क्योंकि, क्योंकि Vertical Reservation के तहत जिनको Vertical Reservation का लाभ प्राप्त है, उसके तहत यदि इनके लिए किन्हीं वैकेंसीज का निर्धारण करके फाइनल कर दिया गया है कि ये वैकेंसीज इतनी पद इसी वर्ग के लिए चाहिए, तो वो भले ही बची रह जाएं, एक बार पदों का जन्म हो जाने के बाद वो पद समाप्त नहीं होंगे कि समाप्त करके दोबारा नए सिरे से विज्ञापन जारी किया जाए, बल्कि उन्हीं के लिए आरक्षित रहेंगे। इसीलिए वर्टिकली ऊर्ध्वाधर वो ऊपर की ओर यानी अगले वर्ष की ओर चले जाएंगे, उसी कैटेगरी में सिर्फ और सिर्फ उसी कैटेगरी के लोग उस वैकेंसी में भरे जाएंगे। नेक्स्ट ईयर की जो सामान्य कैटेगरी है पुनः इन प्रक्रियाओं को फॉलो किया जाएगा, लेकिन बची हुई वैकेंसीज को 100% Reservation ना मान करके उनको अपग्रेड करके उसी वर्ग के लिए लाया जाएगा, क्योंकि ये पिछले वर्ष की वैकेंसियां हैं। पिछले वर्ष उचित प्रतिनिधित्व देने के लिए उतनी वैकेंसी बचाई बनाई गई थी, जो बची रह गई हैं तो वो प्रतिनिधित्व अगर अगले वर्षों में उनके लिए नहीं रह जाएगा, इस साल बच गया है, तो फिर कैसे उचित सेवाओं में उचित प्रतिनिधित्व आ पाएगा। इसलिए जो वैकेंसी जिस कैटेगरी के लिए बन गई है वो अगले वर्ष भी पुरानी वैकेंसी जब कैरी फॉरवर्ड हो जाएगी अगले वर्ष भी उसी वर्ग के लिए रहेगी, वो 100% Reservation नहीं कहा जा सकता। Vertical आरक्षण, ठीक है। और दूसरा आरक्षण क्या रहा, दूसरा तरीका क्या रहा?
दूसरा रहा हॉरिजेंटल, यानी कि क्षैतिज आरक्षण। क्षैतिज आरक्षण क्या रहा? बहुत सिंपल रहा, ठीक है। ये किसे प्राप्त है ये जानिए, ये किसे प्राप्त है? ये प्राप्त है महिलाओं को, महिलाओं को प्राप्त है, ठीक है, वुमेन को प्राप्त है, ठीक है, विकलांग को प्राप्त है, या आपका ये दिव्यांग को प्राप्त है, ठीक है, सेना से रिटायर हुए लोगों को प्राप्त है। जो सेना से रिटायर हो जाते हैं तो राज्य की सेवाओं में उनको कुछ Reservation दिया जाता है, जो शॉर्ट सर्विस कमीशन के थ्रू सेना में गए हुए होते हैं, उनके रिटायरमेंट के बाद राज्य की सेवाओं में कुछ अवसर उनको भी एक्स्ट्रा प्रदान किया जाता है, रिजर्व कैटेगरी उनकी बनाई जाती है। बट इन लोगों की जो कैटेगरी होती है रिजर्व की, वो Horizontal Reservation की कैटेगरी होती है। और हॉरिजेंटल को अगर आप एरो से दिखाना चाहेंगे तो एरो इस तरह बनेगा, क्षैतिज वाला एरो बनेगा, ठीक है। यानी कि Vertical अगर ऊपर की ओर जा रहा है तो क्षैतिज ऐसे रहेगा, ठीक। इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ यह है वोमेन के लिए, विकलांग के लिए, सेना के सदस्यों के लिए जो रिटायर्ड हैं, अगर इनके लिए कुछ सीटें आरक्षित रखी गई हैं और इनमें से कोई जनरल वर्ग में चुन लिया जाता है, नॉन रिजर्व कैटेगरी में चुन लिया जाता है, तो मान लीजिए वुमेन्स की पांच सीटें थीं और उन पांच में तो महिलाओं को लेना, यानी कि उस वैकेंसी में जो भी निकली हो न्यूनतम पांच महिलाओं को लिया जाना अनिवार्य है। अब वुमेन्स के लिए जो पांच थी वो यदि अपनी category, unreserved category, OBC category, SC category, ST category, जिस भी कैटेगरी में उस कैटेगरी के अकॉर्डिंग सामान्य रूप से चुन ली जाती हैं, तो उस महिला की सीट उस मुख्य सीट में जो मुख्य था आपका कैटेगरी का, उसमें जुड़ जाएगी। यानी न्यूनतम पांच महिलाओं को लेना है। अगर ये सामान्यतः अपने वर्ग में चुन ली जाती हैं तो पांचों सीटें सामान्यतः अपने वर्ग की सीटों में जुड़ जाएंगी। इसके अलावा महिलाएं कितनी भी चुनी जाएं उस पर कोई प्रतिबंध नहीं है। यानी कि महिला सामान्य में चुनी जाती है तो जो उसके लिए निर्धारित सीटें हैं वो सामान्य में जोड़ दी जाती है, न कि उनके लिए बची रहती है, ठीक है। यानी कि यह सीटें सामान्य में जुड़ती चली जाएंगी, लेकिन यह जो Vertical आरक्षण के तहत हैं ये कैरी फॉरवर्ड हो जाएंगी, सामान्य में ट्रांसफर नहीं होंगी, ठीक है। बहुत सीधी सी बात है Vertical और Horizontal Reservation की, इसको आपको समझना रहेगा। कोई दिक्कत? ठीक, क्लियर है ना?